हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज हम एक फार्मूला डिस्कस करेंगे। ये अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस की एक आइडेंटिटी है, ये आइडेंटिटी नंबर फोर है। तो चलिए देखते हैं इस आइडेंटिटी में कैसे इसको प्रूव करना है। तो यहाँ पे हमसे बोला है proof of x plus a x plus b is equal to x square plus bracket open a plus b bracket close x plus a into b. तो ये फार्मूला हमें प्रूव करना है। तो आइए देखते हैं सॉल्यूशन। देखिए जो x plus a है ये एक बाइनोमियल टर्म एक्सप्रेशन है और x plus b ये दूसरा बाइनोमियल एक्सप्रेशन है। मतलब बाइनोमियल वो होते हैं जिनमें दो टर्म होते हैं। तो यहाँ पे जो हमें मल्टीप्लीकेशन करना है वो बाइनोमियल टू बाइनोमियल करना है। आसान तरीका देखो, सबसे पहले इस x को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो x into x sign plus है तो x इंटू x हो जाएगा। अच्छा एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे आप इन सभी में देख रहे हैं सबका साइन प्लस है, तो साइन की कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। जहां भी आपको साइन लगाना है प्लस या माइनस तो आप प्लस लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्लस लगा देते हैं। अभी देखो इसी का x का मल्टीप्लीकेशन हम b के साथ कराएंगे तो क्या हो जाएगा, x इंटू बी, ठीक है। फिर अब a की बारी आती है तो a को मल्टीप्लाई कराएंगे a इंटू एक्स। क्या मल्टीप्लाई कराएंगे, a into x, a into x, ठीक है। अब फिर इस a को मल्टीप्लाई कराएंगे b के साथ तो क्या हो जाएगा, plus b into x, sorry b into a. आप एक बात समझो, जब यहाँ पर सभी प्लस साइन है तो सारे साइन कैसे होंगे, प्लस होंगे। यहाँ साइन की कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। अभी देखो x इंटू एक्स मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस देखो जो हमारा अल्फाबेट होता है वो a से शुरू होता है और z पे खत्म होता है। तो जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस में हम राइट करते हैं वेरिएबल्स को वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में राइट करते हैं। तो जैसे यहाँ पर x पहले आया, b बाद में आया, लेकिन हम यहाँ पे राइट करेंगे बी एक्स, क्योंकि b पहले आता है अल्फाबेट में और x बाद में आता है। इसको भी ऐसे ही राइट करेंगे ए एक्स, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो a इंटू बी, क्या हो जाएगा, a इंटू बी। अब आप यहाँ पर देखो इस टर्म में तो यहाँ भी x है और यहाँ भी x है, x कॉमन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, x कॉमन हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर प्लस x जब कॉमन होगा तो मान लिया हमने यहाँ पर x को कॉमन कर लिया, तो अब बचेगा हमारे पास b plus a, लेकिन अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग आप राइट कीजिए तो उसमें a पहले आता है, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ a plus b। अब यहाँ पर प्लस साइन है तो ये हो सकता है a को पहले लिख सकते हैं और b को बाद में लिख सकते हैं। अगर ये अल्फा प्लस नहीं होता, माइनस होता, तब हम ऐसा नहीं कर पाते। तो यहाँ पर प्लस होने की वजह से हम a को पहले और b को बाद में लिख सकते हैं, प्लस ए इंटू बी, ठीक है। तो आप देखोगे कि जो फार्मूला हमें चाहिए था वो प्रूव हो गया है। हमें यही प्रूव करना था, x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus a b, ठीक है। तो ये हमें प्रूव करना था।
तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। वैसे अगर आपको प्रूव करना नहीं भी आता तो भी कोई बड़ी बात नहीं, आपको तो सिर्फ ये आइडेंटिटी लर्न होनी चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर video हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।